Action.
नमस्कार, मैं Dr. Suresh Kumar, मनोरोग विशेषज्ञ, सद्भावना हॉस्पिटल करनाल में कार्यरत हूँ। सद्भावना हॉस्पिटल करनाल रणधीर कॉलोनी में स्थित है और मैं पिछले छः साल से यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहा हूँ। इससे पहले मैं सिविल हॉस्पिटल करनाल में कार्यरत था।
Action.
मैं आज आपको दिमागी व मनोरोग संबंधी बीमारियों के बारे में बताना चाहता हूँ।
Action.
WHO की रिपोर्ट के अनुसार हर चार में से एक मरीज मनोरोग की बीमारियों से ग्रस्त है और अभी कुछ समय पहले ही प्रकाशित WHO की रिपोर्ट बताती है कि भारत में पाँच करोड़ रोगी डिप्रेशन से पीड़ित हैं और पौने चार करोड़ के करीब मरीज एंजाइटी से ग्रस्त हैं। मनोरोग की बीमारियाँ मुख्यतः अंदर दिमाग के अंदर कुछ केमिकल हैं जिनका इम्बैलेंस की वजह से होती हैं। उन केमिकल का लेवल यदि कम होता है या ज़्यादा होता है तो दोनों ही सूरत में मनोरोग संबंधी बीमारियाँ हो सकती हैं। इन केमिकल को मेडिकल की भाषा में न्यूरोट्रांसमीटर बोला जाता है और ये कई तरह के हैं। मुख्यतः जो है सेरोटोनिन, नोरेपिनेफ्रिन, डोपामिन, इनका रोल है मनोरोग की बीमारियों में पाया गया है।
Action.
हमारे समाज में मनोरोग की बीमारियों को लेकर काफ़ी भ्रांतियां हैं। हमारे समाज में मुख्यतः इसका कारण भूत प्रेत, ऊपरी असर इत्यादि माना जाता है। आम भाषा में कह देते हैं कि कहीं चौक पे पाँव पड़ गया होगा तो उसकी वजह से बीमारी हो गई। तो अक्सर लोग इलाज के लिए किसी मौलवी, पंडित या किसी बाबा के पास चले जाते हैं। उसका नुकसान ये होता है कि ये बीमारियां लंबी खिंच जाती हैं, समय पर इलाज न होने की वजह से इंसान अक्सर जो है इसमें बहुत लंबे समय तक इन बीमारियों के आक्रोश में रहता है। कई बार मरीज या उसके अटेंडेंट्स मरीज को डॉक्टर के पास ले जाने में हिचकिचाते हैं। वो मनोरोग चिकित्सक को छोड़ के अन्य डॉक्टर के पास तो फिर भी जाना पसंद करते हैं, परंतु मनोरोग चिकित्सक के पास जाना पसंद नहीं करते। ये हमारे समाज में अभी थोड़ा स्टिग्मा मानी जाती हैं बीमारियां, जिसकी वजह से वो उस डॉक्टर के पास न जाके कहीं और भटकते रहते हैं, जिससे कि बीमारियां लंबी खिंचती रहती हैं और उसका इलाज समय पर नहीं होने की वजह से, उसको मरीज़ को टाइम पे इलाज न मिलने की वजह से उसको आगे इलाज कर पाना भी बहुत मुसीबत बन जाता है।
इन बीमारियों में की खासियत यही है कि इनमें जितना जल्दी इलाज शुरू हो जाए उतना अच्छा रिजल्ट निकलता है और जितना देर से बीमारी का इलाज शुरू होता है उतनी ही परेशानी मरीज़ को झेलनी पड़ती है। इस बीमारियों को लेके समाज में एक भ्रांति और है कि यदि मरीज़ की शादी कर दी जाए तो मरीज़ ठीक हो जाएगा, जबकि ऐसा नहीं है। शादी करने के बाद एक अलग से तनाव भी उसकी ज़िंदगी में आता है क्योंकि मरीज़ की जिम्मेवारियाँ बढ़ जाती हैं। वो बजाय कि ठीक होने के अक्सर उसके बीमार ज़्यादा हो जाने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे कुछ मरीज़ बार बार शादी के लिए कहते तो रहते हैं, परंतु बीमारी की वजह से जब वो शादी कर दी जाती है तो वो उनके अंदर वो उत्साह नहीं होता, वो इमोशंस नहीं होते, दूसरे पार्टनर के प्रति एक अटैचमेंट नहीं होती, जिसकी वजह से उनके नॉर्मल संबंध नहीं रह पाते हैं, जो कि इन शादियों में अक्सर बिखराव का कारण बनते हैं। इन बीमारियों को लेकर एक भ्रांति और भी है कि ये लाइलाज बीमारी हैं, ये दवाइयाँ सारी ज़िंदगी खानी पड़ती हैं और ये दवाइयाँ जो है लाग कर जाती हैं, आम भाषा में ऐसा बोला जाता है। परंतु हर बीमारी जो कि मनोरोग से संबंधित है, एक अपना टाइम पीरियड है कि इतने समय तक उसका इलाज चलना चाहिए और उसके बाद वो दवाइयाँ धीरे धीरे करके बंद कर दी जाती हैं। अक्सर ये देखने में आता है कि जैसे ही मरीज़ ठीक होता है, रिश्तेदार दबाव देने लग जाते हैं या मरीज़ खुद खाने में आनाकानी करने लग जाता है, जिसकी वजह से कुछ समय के बाद वो बीमारी का दोबारा उस पर अटैक आ जाता है। और फिर वो कहते हैं कि देखो जी, दवाई खाते हैं तो ठीक है, दवाई नहीं खाते हैं तो ठीक नहीं है। अक्सर इसी वजह से बीमारी लंबी खिंचती चली जाती है। कई बार इन दवाइयों को लेने के समय कोई और अन्य बीमारी जो कि बुखार, खांसी या कुछ अन्य बीमारियां हो जाती हैं तो रिश्तेदार कई बार इन्हीं दवाइयों को उसके लिए जिम्मेवार मानते हैं या इन दवाइयों को बंद करके दूसरी दवाइयाँ लेते हैं तो कहते हैं जी हम दोनों दवाइयाँ एक साथ कैसे दे सकते थे, परंतु ये दवाइयाँ एक साथ दी जा सकती हैं, उसमें किसी भी तरह की मरीज़ को कोई हानि नहीं होती है। यदि किसी भी दवाई के संबंध में ऐसा लगता है कि मरीज़ को कोई नुकसान हो रहा है तो इस बारे में तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और उसका तुरंत निदान पाएं। और ऐसे मरीजों को किसी भी तरह का नशा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि नशा दिमाग के ऊपर बुरा असर डालता है, जिससे कि बीमारी बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है।
ऐसे मरीज़ को ठीक रखने के लिए ज़रूरी है कि घर का वातावरण भी सौहार्दपूर्ण हो। मरीज़ को सहयोग करें, मरीज़ का उत्साह बढ़ाएँ, परिवार के बीच रखें, उसका अप, उसको अपने परिवार का अंग समझें और यही चीज़ें उसको जल्दी से जल्दी ठीक होने में मदद करती हैं। ऐसे कुछ मरीजों को दिमाग में स्वयं अपने आप को ख़त्म कर लेने या दूसरे को मार देने की विचार भी चलते रहते हैं। ऐसे मरीजों को ख़ास तौर से बड़े ध्यान से 24 घंटे नज़र रखने की ज़रूरत होती है और जितना जल्दी हो सके इलाज की ज़रूरत होती है, अन्यथा ये अपना स्वयं या दूसरे का नुकसान कर सकते हैं। ऐसा मरीज़ समय असमय कुछ हमें आभास कराता है कि कुछ उसके विचार ऐसे दिमाग में चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। कई बार हम लोग उनको पकड़ नहीं पाते हैं। ख़ास तौर से यदि वो बहुत चुप रहता है या ऐसा लगता है कि वो कुछ ऐसी सामान इकट्ठा कर रहा है या ऐसा सामान जोड़ रहा है जिससे कि वो अपने या दूसरे को नुकसान पहुंचा सकता है, तो हमें अलर्ट रहना चाहिए। यदि हमें कोई इस तरह का मरीज़ की तरफ से सिग्नल मिलता है तो हमें उस पर ध्यान देना चाहिए, उसकी बात को गंभीरता से सुनना चाहिए, उस पर नज़र रखनी चाहिए, उसको समय पर इलाज की ज़रूरत होती है, उसकी बातें ध्यान से सुनो, उसके मन में क्या चल रहा है, वो किसी बाहरी कारण की वजह से परेशान तो नहीं है। इसमें अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि ऐसा कोई भी मरीज़ जिसका आपको कहीं भी लगता है कि मनोरोग की बीमारी से संबंधित है, मौलवी, पंडित, बाबा के चक्कर में पड़ के समय नष्ट ना करें, उसका इलाज जितना जल्दी हो उसके मनोरोग चिकित्सक से करवाएं ताकि वो समय से ठीक हो सके और एक अपनी नॉर्मल जिस तरह दूसरे समाज में लोग अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं उसी तरह वो भी एक अपनी ज़िंदगी जी सके। टाइम पे उसको दवाइयाँ दें, उसका ख्याल रखें, उसमें उसकी रिकवरी में मदद करें, उसको उत्साहित करें, उसको परिवार का अंग बना के चलें, उसको अलग थलग ना डालें, उसको बेड़ियों में जकड़ के ना रखें, उसको ये आभास ना कराएं कि उसको एक मनोरोग की बीमारी हो गई है जो कि लाइलाज है, जिसके लिए उसको बार बार कोसते ना रहें, उसको या उसकी किस्मत को या अपने आप को। ये सब चीज़ें उसकी बीमारी को ठीक होने में कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न कर सकती हैं। हमें उस का हौसला जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे, उसका खाने पीने का ध्यान रखें। डॉक्टर के पास जब आते हैं तो उसको साथ कोई ना कोई रिश्तेदार आए ताकि उसकी जो भी हरकतें हैं जो कुछ वो घर पर कर रहा है ताकि वो बताया जा सके, क्योंकि मरीज़ बहुत बार उनको छुपाने की कोशिश करता है। उसको ये डर होता है कि यदि मैं ये चीज़ें बताऊंगा, डॉक्टर मुझे कोई ना कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर देगा, जो मुझे फिर एक एक्स्ट्रा मेडिसिन खानी पड़ेगी। परंतु यदि वो छुपाता है तो उसका नुकसान ये होता है कि बीमारी बढ़ जाती है और हो सकता है कि ऐसा मरीज़ खुदा न खास्ता आत्महत्या कर बैठे, जो कि परिवार के लिए, समाज के लिए एक नुकसान होगा। दिमागी व मनोरोग की हर बीमारी का इलाज संभव है। हर एक बीमारी के लिए उसी तरह से अलग अलग दवाई बनी हुई है, जो कि हर मरीज़ को उसके बीमारी के अनुरूप एक कुछ समय के, निश्चित समय के लिए खानी पड़ती है और उस निश्चित समय के बाद उस दवाई को धीरे धीरे करके बंद करना होता है। अक्सर लोग उस दवाई को बिना सलाह के तुरंत बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से परेशानी आ सकती है। इस बीमारियों में मोटे तौर से दो तरह के मरीज़ रहते हैं। एक तो वो मरीज़ हैं जो अपने बारे में सब कुछ डॉक्टर को बता सकते हैं, जो मदद चाहते हैं, जिस तरह डिप्रेशन का पेशेंट है, एंग्जाइटी का पेशेंट है, वो अपने बारे में खुद बताता है, अपनी तकलीफ़ के बारे में बताता है, इलाज के लिए इच्छा रखता है। परंतु जो दूसरी कैटेगरी का पेशेंट है, जिसमें कि हम सिजोफ्रेनिया के पेशेंट हैं, जिस तरह से जिसको हम टिपिकली पागलपन की बीमारी या मेंटल डिसऑर्डर जिसको हम बोलते हैं, उस बीमारी के अंदर मरीज़ अक्सर अक्सर अपने बारे में नहीं समझता कि उसने कोई गलती की है या उस वो कुछ गलत कर रहा है। उसको लगता है कि उसकी बीमारी के लिए दूसरे जिम्मेदार लोग हैं और वो बीमार नहीं है, उसको परेशान किया जा रहा है। अक्सर ऐसे मरीज़ दवाई खाने में आनाकानी करते हैं, जिसके लिए हमें ख़ास तौर से ध्यान रखना पड़ता है कि उस मरीज़ को किसी भी तरीके से दवाई दी जाए, चाहे वो मुंह से खानी पड़े, चाहे वो उसको कहीं दाखिल रख के इंजेक्शन के रूप में जाए, जिससे कि वो मरीज़ को जो केमिकल दिमाग के बिगड़े हैं उनको स्टेबल करने में मदद मिले और वो एक नॉर्मल लाइफ जी पाए। करता हूँ कि मेरी द्वारा दी गई जानकारी से आपको लाभ होगा और आप समाज में ऐसे किसी भी रोगी को पहचानने में मदद मिलेगी। और जब भी ऐसा कोई रोगी आप देखते हैं तो उसको तुरंत मनोचिकित्सक के पास लेके जाएं ताकि उसका समय पर इलाज हो सके और वो हमारा समाज का एक एक्टिव मेंबर की तरह से रह सके। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारियाँ आपके काम आएंगी और नमस्कार।